One Punch Man का Season 3 इसका वेट करते करते जो हाइ स्कूल में थे वो कॉलेज में पहुच गए और जो पहले से ही कॉलेज में थे वो ग्रेजूएट हो गए लेकिन अभी तक इसका season 3 नहीं आया और नहीं इसके season 3 के release date से related कोई भी official update आया है और इसलिए अगर तुम सोच रहे हो कि मैं ये वीडियो क्यों बना रहा हूं तो यार recently एक trusted store से ये leak आया है कि One Punch Man का season 3 2025 में ही प्रीमियर होगा और यार ये चीज तब लिख हुई जब anime सुमी नाम के एक twitter handle ने ये tweet किया कि One Punch Man के season 3 को plan किया जा रहा है 2025 में release करने का और इस tweet को One Punch Man के artist यूसू के मुराता ने retweet कर दिया जिसके बाद ये ख़बर हर जगा आग की तरह फैल गई कि One Punch Man का season 3 2025 में आएगा बट यार ये अभी पूरी तरह से confirm नहीं है कि One Punch Man का season 3 2025 में ही आएगा क्योंकि यार ये update official sources से नहीं आया है पर फिर भी हम ये मान सकते हैं कि इसके high chances हैं कि One Punch Man का season 3 2025 में ही आएगा और यार बात रही कि season 3 2025 में कब आएगा तो यार इससे related नहीं अभी तक कोई update आया है और नहीं कोई leak आया है बट यार मेरे opinion में OPM का season 3 2025 के fall में ही आएगा मतलब 2025 की इसी समय में मतलब October के आसपास में और यार मैं इसकी studio से सिर्फ यहीं चाहता हूँ कि इन्हें थोड़ा और time लेना है तो वो ले ले बट जैसा इन्होंने season 2 के animation में हगा था वैसा season 3 के animation के साथ नहीं होना चाहिए सो या बस इतना ही था इसकी वीडियो में वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like और channel को subscribe कर देना अगर आगे कभी official update आता है One Punch Man के season 3 से related तो वो मैं cover कर दूँगा और अगर तुमें कुछ अच्छे एनिमेज का recommendation चाहिए तो तुम इन दो वीडियो उसको देख सकते हो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में टाटा बाई बाई